हेलो गाइज, मैं बीजू स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल Fantasy Jaguars में आप सभी का। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं SLS vs SCK के टी टेन मैच के बारे में। देखो, इस मैच में हम gl ही खेलेंगे, ठीक है। कारण मैं आपको बताऊंगा gl के लिए अच्छा मैच क्यों है, क्योंकि मैं पहले एनालिसिस किया हूँ। मैं आपको full GL tips, full stats provide करूंगा वीडियो के अंदर ही, ठीक है। उसके बाद में हम gl team, team पर फोकस करेंगे। आपको मैं टीम भी समझाऊंगा कि मैंने कैसे क्या बनाया है, इसको क्या हम कॉम्बिनेशन बना सकते हैं, ठीक है। फाइनल अपडेट जो भी होगा टीम से रिलेटेड वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, वहाँ से आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अगर यूट्यूब चैनल आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। आपके लिए बेस्ट मैं analysis video plus GL tips लाता रहूँगा वीडियो के अंदर, ठीक है। अब देखिए गाइज, हम एनालिसिस स्टार्ट करते हैं बिना देरी के, ठीक है। आपको ये टीम मैं समझाऊंगा। यहाँ पर चार gl team मैंने बनाया, बहुत ही शानदार, क्योंकि आपको इसलिए मैं बता रहा हूँ ये gl के लिए अच्छा मैच है क्योंकि कुछ प्लेयर ऐसे हैं जिनका मैं एनालिसिस किया हूँ, हमें वो gl में ट्राई करना चाहिए, उनका सिलेक्शन परसेंटेज डाउन है। अगर हम बड़े प्लेयर पर रिस्क लेते हैं तो काफ़ी अच्छी रैंक आएगी, ठीक है। लास्ट मैच तो मैं कवर नहीं किया था, उससे पहले कि हम बात कर लेते हैं एक बार, तो SCK के साइड में काफ़ी बॉलिंग का प्रयोग किया गया था, कम से कम आठ बॉलर वहाँ पर यूज हुआ था। देखो टी टेन है, कुछ भी हो सकता है, नो तो नहीं तो बैटिंग ऑर्डर कंफर्म है, नहीं बॉलिंग सेक्शन कंफर्म है, फिर भी कुछ लास्ट मैच के आधारित या दो तीन मैच के आधारित पे हम कर सकते हैं। देखो अगर खेल रहे हैं ना इस मैच को, अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो हम सोच समझ कर ही करेंगे। अब देखिए SLS vs SCK T ten match है, वेन्यू है Brian Lara stadium, West Indies में खेला जाएगा। देखो टी टेन मैच है, पिच रिपोर्ट, बैटिंग ऑर्डर कोई मैटर नहीं करता है, ठीक है। एवरेज स्कोर यहाँ पर हमें नॉर्मली एक सौ सौ या एक सौ बीस के बीच में दिखाई देता है, ठीक है। दोनों ही टीम की प्लेइंग इलेवन की हम बात करें, एस सी की प्लेइंग इलेवन ये है, ठीक है। एंड्रयू रामबरन हो गए, रवि रामपल हो गए, सुनील नारायण, जैसन मोहम्मद, ये इंपॉर्टेंट पिक है, लेनोर्ड जुलिन, ठीक है। एस एल सी के प्लेइंग इलेवन की हम बात कर लेते हैं, टेन वेबस्टर इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं इनके, ठीक है। उसके बाद में निकोलस हो गया, ठीक है, शिवा शंकर हो गए, ठीक है, मिखिल गोवा हो गए, आज का मैच खेल सकते हैं। अब देखो बहुत टीमों की हम एच टू एच मैचों की हम बात कर लेते हैं। एस सी के वर्सेज SLS का मैच हुआ था, एक सौ पचास रन बनाए, अस्सी रन पे तीन विकेट। लेनार्ड जुली ने चौबीस रन का पारी खेला, जैसन मोहम्मद पचपन रन, सुनील नारायण तैंतीस रन, जीरो विकेट। ये एच टू एच इनका मैच हो चुका है। जैसन बटन की हम बात कर लेते हैं, तैंतीस रन बनाए, नंबर चार पर बैटिंग करने आएंगे। रवि रामपाल यहाँ से दो विकेट निकाले, ठीक है। एस शंकर एक विकेट निकाला, टॉम वेबस्टर दस रन एक विकेट, ठीक है। निकोलस तिरपन रन का पारी खेला। अब हम जानेंगे दोनों ही टीम के प्लेयर ने लास्ट नौ टी टेन मैच में dream11 में कितने पॉइंट दिए हैं। इस डाटा के आधार पर हम अलग अलग सेक्शन में विकेट के ऊपर हो गए, बैट्समैन हो गए, ऑलराउंडर या बॉलिंग में से प्लेयर निकाल लेंगे, ठीक है। यहाँ से भी काफ़ी हेल्प हमें मिलता है। विकेट सेक्शन में हम बात कर लेते हैं।
लेनार्ड जुलियन की हम बात कर लेते हैं, आते देखो लास्ट मैच में तेईस तेईस पॉइंट दिया, उससे पहले पच्चीस पॉइंट थे, उससे पहले बावन पॉइंट, ठीक है। ये और वैसे भी देखें तो ओवरऑल इनका अच्छा ही है, सिर्फ एक मैच में पाँच पॉइंट दिया था। डेनियल विलियम्स की हम बात कर लेते हैं, देखो लास्ट मैच में इक्यावन पॉइंट है, ठीक है, चौवालीस पॉइंट है, पैंसठ पॉइंट है, ठीक है। अब देखो wicket section short list must be क्या है, आप अब आप क्या करोगे, दोनों के साथ जाओगे। अगर जीएल हम खेल रहे हैं तो थोड़ा सा रिस्क तो ले सकते हैं हम। अब देखो बड़ा अमाउंट अगर हम चाहेंगे, ठीक है, अगर हम पैंतीस लगा के दस लाख या उनचास रुपये लगा के सात लाख विन करना है या कुछ एक्स वाई जेड कितना भी रैंक आओ हमें, जैसे उनचास में अगर टॉप सौ में भी आते हैं, आते हैं तो हमें वहाँ से काफ़ी तीन से चार हज़ार रुपये का प्रॉफिट होगा। तो ये तो नहीं है ना कि हम इन दोनों के साथ भी जा सकते हैं, ठीक है, या इन दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हैं। तो जीएल में से इन दोनों में से किसी एक के साथ जाना। आप बैट्समैन सेक्शन की हम बात कर लेते हैं, के सिमंस की हम बात कर लेते हैं। देखो लास्ट मैच में दो पॉइंट दिया, ठीक है, चौबीस पॉइंट बॉलिंग भी किया था। ये ये वही टीम के प्लेयर है जिसने आठ दस ओवर डालने के लिए आठ बॉलर यूज किया था। टोन वेबस्टर की हम बात कर लेते हैं तो ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है भाई। देखो यहाँ से सिर्फ एक मैच में बाईस पॉइंट है और एक मैच में दस पॉइंट दिया, उसके बाद में सारे कैप्टनसी के लिए बेटर पॉइंट दिए इन्होंने, ठीक है। अगर डिफरेंशियल जाओगे, अब जैसे जैसन मोहम्मद हो गए, सुनील नारायण हो गए, इनका सीवीसी में हाई सिलेक्शन परसेंटेज है, ठीक है। अगर आप डिफरेंशियल जाना चाहो तो इनके साथ भी जा सकते हो, वो, वो आपको मैं नीचे बताया हूँ। एवार्ट निकोलसन की हम बात कर लेते हैं तो लास्ट मैच में देखिए हम सैंतीस पॉइंट, पंद्रह पॉइंट, चार पॉइंट दिए हैं। जैसे बटन की हम बात कर लेते हैं इक्यावन पॉइंट है, तीन पॉइंट है, तेईस पॉइंट है। इससे पहले निकोलस की हम बात कर लेते हैं, लास्ट तीन मैचों से देखो इतने खास पॉइंट दिए नहीं हैं, फिर भी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, हाई सिलेक्शन परसेंटेज है इनके, ठीक है। जे रोमांडो की हम बात कर लेते हैं, एक मैच में बयालीस पॉइंट दिए है। अब बैट्समैन सेक्शन में शॉर्ट लिस्ट मस्ट भी क्या है हमारे लिए, Ten Webster, Jason Button, Nicholas, ठीक है। अब देखो जैसे रामंडो डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं जीएल के लिए। अब देखो ऑलराउंडर सेक्शन की हम बात कर लेते हैं, सुनील नारायण है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है भाई, लास्ट मैच में बानवे पॉइंट दिए, उससे पहले सत्तावन पॉइंट, ठीक है। इनका भी काफ़ी अच्छा पॉइंट आ रहा है। टोन वेबस्टर और इनके क्या बोलते हैं हम, सुनील नारायण के पच्चीस पॉइंट दिया था एक मैच में। जैसन मोहम्मद भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, देखो यहाँ से सिर्फ एक मैच में छब्बीस पॉइंट दिया था, उस, उसके बाद में हम बात करें तो ये तीन प्लेयर तो सेफ प्लेयर भी हैं सीवीसी के लिए और जीएल में भी ये सीवीसी का काम हमारे लिए कर सकते हैं मेगा ऑप्शन के लिए, ठीक है। शिवा शंकर की हम बात कर लेते हैं, लास्ट तीन मैचों से इतना खास पॉइंट दिया नहीं है, फिर भी हम देखें यहाँ पर एक सौ चौंतीस पॉइंट भी दिया है, मतलब बॉलर्स में या जो भी है ऑलराउंडर क्वालिटी तो है इसके अंदर, ठीक है, ये पॉइंट हमें दे सकता है, तो डिफरेंशियल हम इनको ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। एस शंकर की यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, देखो इससे पहले वाले मैच में एक सौ बयालीस पॉइंट दिया, फिर लास्ट मैच में जीरो पॉइंट, उससे पहले बासठ पॉइंट दिया यहाँ से हमें, ठीक है। मिखिल गुविया के हम बात कर लेते हैं, एक मैच एक मैच में पैंतीस पॉइंट दिए। ऑलराउंडर्स सेक्शन में शॉर्ट लिस्ट मस्ट भी क्या आ रहे हैं, तीन तो प्लेयर फिक्स हमारे, सुनील नारायण, जैसन मोहम्मद, एस शंकर, ठीक है। अब शिवा शंकर और निखिल गोवा में से डिफरेंशियल एक पिक हो सकता है हमारे लिए एस जीएल के अंदर। अब बॉलिंग सेक्शन की हम बात कर लेते हैं, रवि रामपाल लास्ट मैच में विकेट लेस गए, उससे पहले देखिए हम तो दो विकेट निकाला था, ठीक है, फिर एक बार विकेट लेस गए थे, मतलब दो बार विकेट लेस गए, बाकी सभी मैचों में विकेट लिया है, ठीक है। राशिद हरीश की हम बात कर लेते हैं, रिशाद हरीश सॉरी, देखो लास्ट तीन मैचों में इतना खास पॉइंट दिया नहीं है, ठीक है, फिर भी सिलेक्शन परसेंटेज हाई है, ओवर डाल के जा रहे हैं तो विकेट लेके जा सकते हैं, ठीक है। सी रायमंड की हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर लास्ट दो मैचों में चार चार पॉइंट दिए हैं, उससे पहले छियासठ पॉइंट दिया था, ठीक है, एक बार एक सौ चौंतीस पॉइंट भी दिए हैं इन्होंने, ठीक है। समीर अली, ये मतलब बोलते हैं ना पार्ट टाइम बॉलर कि किसी बॉलर के अगर ज़्यादा रन बन गए तो एक ओवर इन्होंने डाल दिया, तो एकदम फिक्स बॉलर हम नहीं कह सकते हैं। अगर करवाते हैं तो इनको जीएल में आप डिफरेंशियल ट्राई कर सकते हो, दो ओवर डालते हैं तो। एंड्रू रामब्रन की हम बात कर लेते हैं, देखो इकतीस पॉइंट, बहत्तर पॉइंट, बीस पॉइंट दिया है, ठीक है। रिस्की जुपियल की हम बात कर लेते हैं, दो पॉइंट उनतीस पॉइंट दिए हैं, ठीक है, लास्ट मैचों में, ठीक है। जेवारी मिल्स लास्ट दो मैचों से इतना खास पॉइंट नहीं दिया, उससे पहले छिहत्तर पॉइंट दिए थे, ठीक है। एरिक गिरिका की हम बात कर लेते हैं, यहाँ से एक बार दो पॉइंट दिया, उससे पहले छप्पन पॉइंट दिए थे। अब बॉलिंग सेक्शन में देखो शॉर्ट लिस्ट मस्ट भी क्या है, रवि रामपाल है, ठीक है, रिशाद हरीश है, सी रायमंड है। सेकंड इनिंग में एक, एक मैच में जीएल में ट्राई कर सकते हो आप, ठीक है। रिस्की जयपुर है, ठीक है, जयवारी मिल्स है, ठीक है। तो इनको आप अब देखो ऊपर मैंने आपको बता दिया कि कौन कौन से प्लेयर हमारे लिए मोस्ट पिक मस्ट पिक हैं और किसे हमें जीएल में लेना है। अब हम उन प्लेयर की बात करेंगे जो dream11 team में कंटिन्यू हमें मिल रहे हैं, ठीक है। तो देखो dream11 में कंटिन्यू मिल रहे हैं ना, वो प्लेयर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि ये लगभग मैचों में मिल रहे हैं, तो हमें पता है कि ये तो फिक्स प्लेयर है, इनको तो हमें लेना ही लेना है, ठीक है। अब हम जानेंगे dream11 में high percentage and low percentage के कितने प्लेयर हैं, ताकि हम जीएल कॉम्बिनेशन अच्छे से बना सकें। अब दोस्तों सत्तर से लेकर सौ परसेंट के बीच में आठ प्लेयर हैं, ठीक है। Leonard Julien, T N Webster, Jason Bottom, Nicholas, Jason Mohammed, Sunil Narine, Ravi Rampaul, Rishad Haris, ठीक है। अब देखो ये आठ प्लेयर हैं, ठीक है। मैं बोलता हूँ कि आपको जीएल में ना छः से सात प्लेयर के साथ ही जाना है, एक या दो प्लेयर पे आपको रिस्क लेना ही है। अगर जीएल में अच्छा रैंक लाना है, सीवीसी अपना परफेक्ट चाहता है तो ठीक है। सीवीसी भी आपको तीस से लेकर साठ परसेंट के बीच में टोटल पाँच प्लेयर है, डेनियल विलियम्स, ठीक है, S Shankar, Shiva Shankar, C Raman, Jabari Mills, ठीक है। इनमें से आप दो या तीन प्लेयर को ट्राई कर लेना, ठीक है गाइस। जीरो से तीस परसेंट के बीच में टोटल सात प्लेयर हैं, ठीक है। तो इनमें से आपको दो या तीन प्लेयर लेने हैं। मैंने आपको बताया भी किन किन को आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। अब वो आपको किस प्रकार से ट्राई करना है, बॉलिंग सेक्शन में लेना है, विकेट सेक्शन में लेना है, या विकेट कीपर सेक्शन में, या बैट्समैन के सेक्शन। अब देखो, अब हमें ये देखना है टॉप चार तक कौन आ रहा है, ठीक है। बॉलिंग में कौन ओवर डाल के जा रहा है पर कंटिन्यू फ्लॉप हो रहा है, विकेट मिलने सकता है उसको, ठीक है। तो मेगा ग्रांड लीग के लिए सीवीसी हमारे रहने वाले हैं Jason Mohammed, Sunil Narine, Ravi Rampaul, C Raymond second inning में, टेन वेबस्टर फर्स्ट इनिंग्स में, ठीक है। मिखिल गोवा को भी हम जीएल में सीवीसी बना सकते हैं, ये वेरी रिस्की हो जाएगा हमारे लिए, ठीक है गाइज। ये देखिए गाइज, देखो सीवीसी की हम बात करें ना, सीवीसी की, तो देखो सीवीसी के लिए आपको मैंने कौन कौन से प्लेयर बताए हैं, एक बार हम नज़र डाल लेते हैं। सुनील नारायण, जेसन मोहम्मद, ठीक है, टी वेबस्टर, ठीक है, और एम गुवाका के बारे में मैंने आपको बताया, ठीक है। चार प्लेयर के बारे में मैंने सीवीसी बताया, और डिफरेंशियल आप सी रायमंड के साथ भी यहाँ पर जा सकते हो, आर सॉरी यहाँ पर आर हैरिस को छोड़ के, ठीक है। तो ये मैंने आपको सीवीसी के लिए बनाया। अब देखो बेटर ऑप्शन की बात करें ना गाइस, देखो ये ये ओपन आता है प्लस बॉलिंग डाल रहा है, ठीक है, एक्सपीरियंस प्लेयर है। फिर इसकी बात करें, ये भी अच्छा प्लेयर है, ये बॉलिंग भी डालता है प्लस नंबर तीन पर बैटिंग करने आ रहा है। तो मतलब ये तीनों ही ऑप्शन है ना सीवीसी के लिए ज़्यादा बेटर है, ठीक है। तो इनके साथ आप जाइए, पर एक एक दो दो प्लेयर को आप रोटेट कीजिए, ठीक है। अब देखो हमें ये पता होना चाहिए, अब देखो यहाँ पर ये नहीं भाई मैं इन दोनों में से किसी एक के साथ जाके यहाँ पर विकेट सेक्शन के साथ जाऊँगा, तो आप विकेट सेक्शन के साथ भी यहाँ पर जा सकते हो। वो ओपनर आ रहा है डी विलियमसन, ठीक है, तो अगर रन ज़्यादा बनता है तो हमारे लिए वो बेस्ट ऑप्शन है। तो आप मेरी बात समझने की कोशिश करना, वो कॉम्बिनेशन मैंने वहाँ पर ये भी बताया, ठीक है। अब देखो नंबर पाँच तक तो बैट्समैन में आ जाए, ठीक है, और कन्फर्म दो और कौन डाल रहा है, तो ऐसे प्लेयर को हमें रोटेट करना है। यहाँ पर इसकी जगह पे आप के विलियमसन के साथ भी जा सकते हो। मैं आपको फर्स्ट टीम में ही सारे डाउट क्लियर कर देता हूँ, ये मैंने किस प्रकार से बनाया, मतलब बैलेंस टीम हमें इस मैच में बनाना है, ठीक है। आप छः प्लेयर एस सी के, के भी ले सकते हो या छः प्लेयर आप एस एल सी के भी ले सकते हो, ठीक है। तो देखिए गाइस, मैंने यहाँ पर विकेट सेक्शन में ले लिया डी विलियमसन और एल जुलिन को, ठीक है, एम गोवाको को भी सी वी सी बना दिया। तो आप इसको अब इनमें से आप सी वी सी चेंज कर सकते हो, ठीक है। और अगर आप जाना चाहो इन दोनों में से किसी एक को लेके आप बॉलिंग सेक्शन में भी जा सकते हो, ठीक है। तो सेकंड टीम हमारी ये हो गई। अब इसको कॉपी नहीं करना, एक दो चेंजेस अपने खुद से करने हैं, ठीक है। किस प्रकार का मैच बना रहे हो मैं आपको बेसिकली बता रहा हूँ। टॉस होने के बाद फाइनल अपडेट दूंगा, वो टेलीग्राम चैनल पे दूंगा मैं, ठीक है। आपको तो आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से हम आपको टीम मिल जाएगा और जो भी अपडेट होगा वो आपको मैं टेलीग्राम पर बता दूंगा। देखो इस टीम की हम बात करें ना, देखो यहाँ पर देखो मैंने कितना अच्छा रिस्क लिया है। समीर अली को भी ट्राई कर लिया, सी रायमंड्स को भी ट्राई कर लिया, रवि रोम्पल को भी ले लिया मैंने, ठीक है। अब मतलब कि मैं इनके टॉप ऑर्डर में से किसी एक को फ्लॉप कर रहा हूँ, ठीक है, मिडल ऑर्डर को चला रहा हूँ, तो क्या पता एम गोवे के बैटिंग करने भी आ जाए, ऑलराउंडर सेक्शन में हमें दिखा रहे हैं। तो सी वी सी आप जेसन मोहम्मद के साथ भी जा सकते हो। बाकी देखो टी वेबस्टर अच्छा खेल जाए प्लस एक विकेट ले जाए तो काफ़ी बढ़िया पॉइंट हमें दे के जा सकता है। तो ये तीनों ही ऑप्शन इस टीम के लिए तीन ऑप्शन बताए मैंने आपको, ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए सी वी सी के लिए, ठीक है गाइज। लास्ट फोर टीम की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। यहाँ पर कैप्टनसी मैंने दिया जे महमूद को, वाइस कैप्टन सुनील नारायण को मैंने यहाँ पर दिया है। इसके साथ में मैंने जे मिल्स को भी ट्राई किया है। तो ये सेवन फोर का कॉम्बिनेशन, यहाँ पर आप एस शंकर की जगह किसी डिफरेंशियल प्लेयर के साथ जा सकते हो, या तो विकेट के सेक्शन में जा सकते हो डी विलियमसन के साथ, ठीक है गाइस। तो एक दो चेंजेस आप अगर कर लेंगे, मिनिमम आप सात से आठ टीम से जाना टी टेन मैच में, ठीक है। जैसा मैंने आपको बताया किसको आपको लेना है, एक एक प्लेयर को आपको मैंने निकाल के दिया है, ठीक है गाइस। Best of luck.